हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ का साइंस का जो Weekly Test होने वाला है आप लोगों के चार नवंबर का, उसका मोस्ट इंपॉर्टेंट सवालों का सीरीज लेकर आए हैं। इसके पहले भी हमने सेट वन चैनल पे अपलोड किया है, यदि आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट पे जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा आप वीडियो के लास्ट में भी क्लिक करके देख सकते हो। चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप लोगों से निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्या है हमारा आज का पहला सवाल। सबसे पहले सवाल में देखिए कहा जा रहा है आपसे कि विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? जूल होता है या फिर वाट होता है या फिर कूलम होता है या फिर ओम होता है। तो आपसे यहाँ पे पूछा गया है विद्युत शक्ति, ठीक है। तो शक्ति का जो एसआई मात्रक होता है वाट। तो भैया इसमें ट्रिक से आप याद कर सकते हो कि जिसके पास शक्ति होगा, जिसके पास पावर होगा, वो किसी का भी वाट लगा सकता है, किसी का भी वाट लगा सकता है, ठीक है। जिसके पास शक्ति होगा वो किसी का भी वाट लगा सकता है, या फिर आप ऐसे बोल सकते हो किसी का भी वाट वही लगा सकता है जिसके पास शक्ति होगा, जिसके पास पावर होगा। तो इस तरह से याद कर लेना, ठीक है, ट्रिक है ये। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो में कह रहा है विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक क्या होता है। तो विद्युत ऊर्जा का जो व्यापारिक मात्रक होता है वो होता है किलोवाट घंटा। देखिए व्यापारी, कोई भी व्यापारी होगा ना, व्यापारी सामान बेच रहा था, आप इमेजिन करो जो व्यापारी है वो सब्जी लेकर आया है अपने व्यापार करने के लिए, तो वो कैसे मापेगा? किलो से माप कर देगा ना आपको, ऐसा थोड़ी होता है कि आपको लीटर में नाप के देगा। तो व्यापारी अधिकतर जो है वो नापने के लिए किलो का प्रयोग करता है। तो विद्युत ऊर्जा का जो व्यापारिक मात्रक होता है वो क्या होता है? किलोवाट घंटा, ठीक है, याद रखिएगा इसको, याद रहेगा आपको। चलिए अगला सवाल देखिए क्या है, कह रहा है किलोवाट घंटा, ठीक है, किलोवाट घंटा किस राशि का मात्रक है आपको बताना है। उसी सवाल को घुमाकर पूछा है, तो आप यहाँ पे बता सकते हो विद्युत ऊर्जा का किसका मात्रक है, विद्युत ऊर्जा का मात्रक है किलोवाट घंटा, ठीक है, बात समझ में आई। चलिए अगला सवाल है हमारा question number four. Question number four में आपसे कह रहा है कि विभवांतर का, विभवांतर मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? एमीटर कहेंगे, वोल्टमीटर कहेंगे, गैल्वेनोमीटर कहेंगे या फिर इनमें से कोई नहीं। तो विभवांतर मापने वाला यंत्र होना चाहिए। कौन सा यंत्र होना चाहिए? विभवांतर मापने वाला। तो विभवांतर मापने वाले यंत्र को कहते हैं वोल्टमीटर। विभवांतर मापने वाले यंत्र को कहते हैं वोल्टमीटर। व से विभवांतर, व से वोल्टमीटर, याद रखना है। अगला सवाल देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर पांच में आपसे कह रहा है कि विद्युत धारा मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं। तो अब आपको क्या मापना है? धारा मापना है। तो धारा मापने वाले यंत्र को कहते हैं एमीटर। क्या कहते हैं? एमीटर कहते हैं। ऑप्शन नंबर एक यहाँ पे राइट आंसर होगा कि आप किसी भी चीज को धारा मापोगे किससे? एमीटर से, ठीक है ना। चलो अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, कह रहा है एक कूलम आवेश कितने इलेक्ट्रॉन आवेश के बराबर होता है, यानी एक कूलम आवेश में कितना इलेक्ट्रॉन होता है, सीधा सीधा ये आपको बताना है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा सिक्स इंटू टेन पे पावर एटीन कूलम, एटीन इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना, सिक्स इंटू टेन पे पावर एटीन इलेक्ट्रॉन, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा।
चलिए इसके आगे बढ़ते हैं। आगे सवाल देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर सेवन में कह रहा है प्रत्येक इलेक्ट्रॉन पर कितना कूलम ऋण आवेश होता है, यानी हर एक इलेक्ट्रॉन पर कितना कूलम ऋण आवेश होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा one point six into ten पे पावर माइनस नाइनटीन कूलम। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। इसके बाद है हमारा नेक्स्ट सवाल क्वेश्चन नंबर आठ पे देखिए, विद्युत परिपथ में एमीटर को किस क्रम में जोड़ते हैं। तो भाई एमीटर को जो हम लोग जोड़ते हैं वो किस क्रम में जोड़ते हैं, श्रेणी क्रम में। इसको हमने ट्रिक से याद कराया था कि जब आप मीटर, एमीटर से मीटर याद रखना, जब आप मीटर लगा लोगे तो आपको फिर क्या डरना है, ठीक है, आप फिर बिजली चोरी नहीं कर पाओगे, आपके पास मीटर है तो आप शेर की तरह जियोगे, यानी कि श्रेणी क्रम, से से शेर, स से श्रेणी, ठीक है, याद रखिएगा इसको। अगला सवाल देखो क्या है, क्वेश्चन नंबर नाइन पे कह रहा है निम्न में से किसे चाकू को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है, यानी कि बहुत ही नरम होगा, उसको हम लोग चाकू से आसानी से काट लेंगे। लिथियम होगा, कैल्शियम होगा, तांबा होगा या फिर लोहा होगा, यानी किसे हम लोग जो है ना चाकू से आसानी से काट सकते हैं, किसको काट सकते हैं आपको बताना है। चलिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर एक लिथियम। लिथियम को जो है हम लोग आसानी से काट सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आइए क्वेश्चन नंबर टेन पे। क्वेश्चन नंबर टेन में कह रहा है कि कौन सी मुलायम धातु को चाकू से काटा जा सकता है। आपको ऑप्शंस पे ध्यान देना है। चांदी को नहीं काट सकते, पारा को नहीं काट सकते, सोडियम और सोना, ठीक है, सोना नहीं होगा यहाँ पे, सोना होगा। तो यहाँ पे आपको एकमात्र सोडियम एक ऐसा धातु है जिसको हम लोग आसानी से चाकू से काट सकते हैं, ठीक है, इसको आप लोगों को याद रखना है। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर अलेवन में, कौन सा धातु कमरे के ताप में द्रव अवस्था में पाया जाता है। याद रखिएगा धातु बोला है, अधातु नहीं बोला है। तो कौन सा धातु हो जाएगा, ब्रोमीन होगा, पारा होगा, लोहा होगा, तांबा होगा। तो पारा इसका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह पे आइए, कह रहा है कि निम्न में से कौन सी अधातु को अधातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है। धातु नहीं है, अधातु है। ब्रोमीन, पारा, तांबा या फिर एल्युमिनियम। राइट आंसर इसका ब्रोमीन, ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आइए, जीन की रासायनिक संरचना क्या है। तो जीन जो है उसकी रासायनिक संरचना आपको बतानी है कि जीन की रासायनिक संरचना क्या है। तो राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर एक डीएनए। क्या हो जाएगा, डीएनए हो जाएगा जीन की रासायनिक संरचना। अगला सवाल है मनुष्य की कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है। तो मनुष्य की जो कोशिका होती है उसमें जो गुणसूत्र होते हैं वो बारह जोड़ी होती है। कितनी जोड़ी होती है, बारह जोड़ी, ठीक है, याद रखिएगा बारह जोड़ी होगा। यहाँ पर तो कोई ऑप्शन नहीं है, लेकिन यहाँ ऑप्शन नंबर दो होगा। यहाँ पर स्पेलिंग मिस्टेक है, सही कर लीजिएगा, ये जीएसटी नहीं होगा, जोड़ी होगा, ठीक है, बारह जोड़ी, ठीक है, ऑप्शन नंबर दो। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, देखिए मनुष्य में कितने जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं। ठीक है, तो मनुष्य में कितने जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं, ठीक है, तो ये जो गुणसूत्र हो जाएगा वो तेईस जोड़ा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो, तेईस जोड़ा गुणसूत्र पाया जाएगा। और कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या और मनुष्य में कितने जोड़े गुणसूत्र, ये दोनों क्वेश्चन अलग अलग है, दोनों क्वेश्चन को ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। अगर बोलेगा कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या ध्यान रखिएगा, मनुष्य की कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या बोलेगा तो बारह जोड़ी। कितनी जोड़ी? बारह जोड़ी। अगर बोलेगा मनुष्य में कितने जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं तो तेईस जोड़ी। ठीक है, तो इसको याद रखना है, बारह और तेईस कहाँ पे बोलना है इसको आप लोग दिमाग में बैठा लीजिएगा। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपने इसका पार्ट वन का वीडियो नहीं देखा है तो डिस्प्ले पे आपको शो हो रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप उसको देख सकते हैं। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। Thank you.